स्थान ग्रहण करें। जनसंचार विभाग के विद्यार्थियों की प्रायोगिक टीवी बुलेटिन वर्धा दर्शन का प्रसारण करें।
महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा ने तुलसी भवन के गालिब सभागार में आज 17 अगस्त 2022 को Modi at 20 dreams meet delivery पुस्तक पर राष्ट्रीय परिचर्चा आयोजित की है।
इस पुस्तक की भूमिका स्वर कोकिला लता मंगेशकर ने लिखी है।
कि मोदी जी के जो सपन हैं, सपने हैं, उनका क्रियान्वयन कह लीजिए या उनकी पूर्ति कह लीजिए। मोदी जी के बारे में जब मैं सोचता हूँ, दो तीन बातें मेरे ध्यान में आती हैं। एक व्यक्ति जो जमीन से उठा हो, आम जनता में से उठा हो, उसके मन में जनता का दुख दर्द रहता है, उसने अनुभव किया हो। पीर ने या किसी ने कहा है कि जाके पैर ना फटी बिवाई, सो क्या जाने पीर पर आई। जिनके पैरों की बिवाई खुद नहीं फटी, वो दूसरे की पीर नहीं जान सकते। मुझे लगता है अभी तक सत्ता में भागीदारी उनकी होती रही जिन्होंने पैरों की बिवाई के चित्र तो देखे थे, पढ़ा भी होगा, लेकिन अपने पैरों की बिवाइयां कभी नहीं फटी थी। वो जब फटी बिवाई के पैरों पर बात करते थे तो दया भाव से करते थे, यानी कोई बड़ा आदमी ना भाई, वो कहते चींटी के घर नारायण आए, तो वो चींटी के घर नारायण आने की भूमिका में आते थे कि हमने ये किया वो किया। मोदी जी शायद पहले ऐसे शायद और भी होंगे, देखिए मैं ये नहीं कहता कि उनसे पहले नहीं हुए भाई, बहुत हुए होंगे जिनके पैरों की बिवाइयां फटी थी, लेकिन फिर बहुत लोग होते हैं अपने पैरों की बिवाई ठीक कर लेते हैं, उसके बाद दूसरे ग्रुप में जाकर शामिल हो जाते हैं। लेकिन मोदी जी अपने ग्रुप में ही रहे। ग्रुप जब मैं पार्टी की बात नहीं कर रहा, ग्रुप का मतलब वो आम जनता जो प्रताड़ित थी, जो हाशिए पर थी, उन्हीं के साथ रहे और उनके दुख दर्दों को दूर करने की कोशिश करते रहे।
शीर्षक ये स्वप्नों को साकार करने वाले स्वप्न दृष्टा। माननीय मोदी जी के बारे में मैंने यही समझा इस लेख को पढ़ते हुए, और पुनः कृतज्ञता ज्ञापित करूंगा बाबा तुलसीदास को। रामचरितमानस में उन्होंने एक पंक्ति लिखी है, परहित वश जिसके मन माही, तिन कहूँ जग दुर्लभ कछु नाही। तो ये बेचैनी परहित की है जो अपने कुलपति जी में भी है और अपने प्रधानमंत्री जी में भी है, और हर एक सफल समाज सेवी में वो होनी चाहिए।
ये वर्धा शहर जो है ये गांव का शहर है। यहाँ आने का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ, इसके लिए कुलपति जी को मैं धन्यवाद देता हूँ। जिस दिन मैं रिटायर हुआ भारत सरकार से 2015 में गया था, मोदी जी को मिलने गया था। मोदी जी को मिलना तो आसान था ही नहीं। सेक्रेटरी होने के बावजूद जब मैंने चिट्ठी दिया, साहब ने मुझे बुलाया तो देखते ही बोले, कितना सालों से हम साथ में काम कर रहे हैं, कितना सालों से हम साथ में काम कर रहे हैं। मुझे तो I was floored, मुझे तो इतना खुश लग गया कि साहब ने इतना याद किया कि मैं उनके साथ में काम किया हूँ। फिर कहते हैं उसके बाद भी काम करेंगे, उसके बाद भी हम काम करेंगे। वो अभी तक चल रहा है। मैं उनका <laughs> आशीर्वाद से, उनका सहयोग से और उनका प्रेरणा से अभी तक भी काम करते जा रहा हूँ। और वो कहते थे तो काम करने में थकान नहीं आता है, काम नहीं करने से थकान आता है। तो इसलिए काम करते रहना। The woods are lovely, dark and deep, I have promises to keep and miles to before I sleep. जो कहावत है वो जब तक प्राण है तब तो हम काम करते रहेंगे। ये जो प्रेरणा मोदी साहब ने दिया है वो लेके मैं भी आगे चल रहा हूँ।
युवाओं के प्रेरणा स्रोत मोदी जी। इस पुस्तक के जो प्रथम अध्याय जो कि पीवी सिंधु के द्वारा लिखा गया है, जिसमें स्पष्ट रूप से यह व्याख्या की गई है, बहुत ही सुंदर चर्चा की गई है कि मोदी जी ने देश के युवाओं के समक्ष एक ऐसा आदर्श प्रस्तुत किया है, एक ऐसा आदर्श व्यक्तित्व प्रस्तुत किया है कि हर युवा अब उनको अपने प्रेरणा स्रोत के रूप में, एक सोर्स ऑफ एनर्जी के रूप में देख रहा है। इसके पीछे क्या कारण है, क्या रीजंस हैं? क्योंकि युवाओं के लिए जो एक प्रेरणा स्रोत हो सकता है वह वही व्यक्ति हो सकता है जो युवाओं की तरह सोच रखने वाला हो, युवाओं की तरह ऊर्जावान रहकर कार्य करने वाला हो और युवाओं की तरह अपने निर्णयों को बिना डरे, बिना किसी भय के ले सकता हो।
हर युवा को ये पुस्तक पढ़ने जैसी है। तो ये 20 साल आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने किस प्रकार देश का विकास किया उस पर केंद्रित है। मगर ये 20 साल आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जो ये देश का कायाकल्प किया वो कैसे किया, तो वो जानने के लिए हमें उनके आगे का जीवन भी थोड़ा देखना चाहिए ताकि हमारे ध्यान में आए। तो नरेंद्र भाई आज जो सपने साकार कर रहे हैं, जो सालों से जनता चाहती थी, तो उसका एक कारण ये भी है कि नरेंद्र भाई ने जो भी समस्याएं हैं देश की, जनता की, वो उन्होंने स्वयं अनुभव किया था।
यह जो पुस्तक है Modi at 20 ड्रीम्स मीट डिलीवरी, मेरी दृष्टि में यह लोकतांत्रिक ढंग से चुनी गई एक राज्य सरकार और बाद में केंद्र सरकार के मुखिया के कामकाज का इंटेलेक्चुअल ऑडिट है।
मोदी जी को जब हम देखते हैं एक पत्रकार के रूप में, एक विचारक के रूप में, एक अध्येता के रूप में, एक पाठक के रूप में, एक शिक्षक के रूप में, तो मोदी जी इस देश के महानायक हैं। और ऐसे महानायक हैं जिनको मैं तो उन्हें राम के रूप में देखता हूं, राम की तरह देखता हूं, क्योंकि राम भील सबरी की जूठे बेर खाते हैं। वनवासी राम के रूप में राम का जो कृत्य व्यक्तित्व है वो हमारे सामने है। राम निराश्रितों, उपेक्षितों, वनवासी, गिरिवासी, पीड़ित सबको गले लगाते हैं और इसलिए राम आज भी लोक में हैं। मोदी जी अपने शक्ति का उपयोग सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ लोक के लिए कर रहे हैं, इसलिए लोक में बने हैं, लोक में भविष्य में रहेंगे।
Modi at the rate twenty dreams meet delivery बोलने से पहले मैं आप सभी से एक निवेदन करता हूं, आप सबका मोबाइल ओपन करके अमेजन एप्लीकेशन ओपन करिए सब लोग, जस्ट टेन सेकंड्स में। अमेजन एप्लीकेशन में इस Book के लिए क्या बता रहे हैं एक बार बता दीजिए। Best seller in political history, इस पुस्तक का जो अभी अमेजन में अभी है, जो उसका मैं आते आते बीच में देखा है उसका क्या है रिव्यू, उसमें है best seller in political history. So Modi है तो मुमकिन है। फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट जो वेंकैया नायडू जी है, मोदी जी के साथ बहुत लंबे समय काम किया। सो उनके शब्दों से मैं स्टार्ट करता हूं। Whether you like और dislike, Modi is a phenomena. सब लोग ये पुस्तक को पढ़ना जरूरी है, इसलिए पढ़ना जरूरी है। Every stakeholder, primary, secondary, every stakeholder policy में जो लोग रहता है, इंप्लीमेंटेशन एग्जीक्यूशन के समय पे नहीं, प्लानिंग से ही सबको इन्वॉल्व करने का एक जो पद्धति है मोदी जी अपनाया है, इसलिए मोदी जी सक्सेसफुल है।
सबसे पहले तो अध्यक्ष के रूप में मैं सभी वक्ताओं को on the dais off the dais सभी को एक बात के लिए पहले धन्यवाद दे दूं कि समय का हमने ऐसा पालन किया है कि हम निर्धारित समय पर ही इस कार्यक्रम को पूरा करेंगे। Modi at twenty dreams meet delivery एक किताब नहीं है, इसे भारतीय लोकतंत्र की सफलता की गाथा के रूप में समझा जाना चाहिए, क्योंकि सामान्य तौर पर हम जब लोकतंत्र की चर्चा कर रहे होते हैं तो एक ऐसी व्यवस्था की चर्चा कर रहे होते हैं जो मानो असफलता को प्राप्त कर गई हो, और इससे समाधान का रास्ता कोई तानाशाही से आएगा, डिक्टेटरशिप से आएगा, मोनार्की से आएगा, इस प्रकार की अवधारणाएं गढ़ने लगते हैं। और कभी-कभी हम अंग्रेजी राज को भी बेहतर बनाने लग, बताने लगते हैं वर्तमान परिस्थिति से। ड्रीम्स मीट डिलीवरी वस्तुतः इस अवधारणा का समाज में जो निर्माण हो रहा था उसका प्रत्युत्तर है। यह सपने देखे जा सकते हैं, सपनों को बुना जा सकता है, बुन करके उनको फिर अपने अनुकूल काटा छांटा सिला जा सकता है, और अंततः इस सपने में जो साझीदार हैं उन सब तक किसको साकार करके पहुंचाया भी जा सकता है।
वक्त से वक्त की क्या शिकायत करें, वक्त ही ना रहा वक्त की बात।